ओम सर्व मंगलम इति शुभम। Shree Siddhi चैनल आपका स्वागत करता है। आज का विषय है पंच लोकपाल परिचय। क्षिति जल पावक गगन समीरा, पंच रचित यह अधम शरीरा। मानव देह जिन पंच तत्वों से निर्मित है वे हैं पृथ्वी, आकाश, जल, वायु और अग्नि। इन्हीं पंच तत्वों के संतुलन से इस सृष्टि का निर्माण हुआ। इन्हीं पंच तत्वों के अधिपति पंच लोकपाल कहे जाते हैं। लोक अर्थात सृष्टि, पाल अर्थात पालन करता। इस सृष्टि के पालन करता ही लोकपाल कहलाते हैं। चूँकि इन पंच तत्वों से पूरी सृष्टि का निर्माण हुआ, इसलिए पंच तत्व के अधिपति पंच लोकपाल कहलाते हैं। इन्हीं पंच तत्वों के संतुलन से यह मानव देह भी संतुलित रहती है। अतः संपूर्ण विकास के लिए इन पंच देवों का पूजन सभी मनुष्यों के लिए अनिवार्य है। इन पंच देवों में श्री गणेश, सूर्यदेव, देवी दुर्गा, शिव एवं श्रीविष्णु पंचलोकपाल के रूप में प्रतिष्ठित हुए। सृष्टि रचना के आरंभ में सर्वप्रथम जल ही जल था। इस जल तत्व के अधिपति के रूप में श्री गणेश को प्रतिष्ठित किया गया। अतः श्री गणेश देवताओं में प्रथम पूज्य माने गए। श्री गणेश का पूजन जल द्वारा तर्पण करके किया जाता है। अगले लोकपाल सूर्यदेव हैं, जो वायु तत्व के अधिपति हैं, इसलिए इनकी अर्घ और नमस्कार द्वारा आराधना की जाती है। अगले लोकपाल श्रीविष्णु हैं, ये आकाश तत्व के अधिपति हैं और आकाश तत्व का गुण शब्द होने के कारण श्री हरि की शब्दों द्वारा स्तुति की जाती है। इसी प्रकार अगले लोकपाल के रूप में माँ दुर्गा को प्रतिष्ठित किया गया। देवी दुर्गा अग्नि तत्व की अधिपति हैं, इसलिए देवी दुर्गा की अग्नि कुंड में हवन द्वारा पूजन करने का विधान है। पांचवें लोकपाल के रूप में शिवजी को प्रतिष्ठित किया गया, जो पृथ्वी तत्व के अधिपति हैं, इसलिए इनके शिवलिंग का पार्थिव पूजन का विधान है। अन्य देवों की अपेक्षा पंचदेवों के नाम के अर्थ भी ऐसे हैं जो इनके ब्रह्म होने के भाव को स्पष्ट करते हैं। जैसे श्रीविष्णु को सर्वव्यापी नाम से जाना जाता है, श्री गणेश को गणाधीश, सूर्यदेव को प्रकाशवान, देवी दुर्गा को शक्ति समर्थ तथा शिवजी को कल्याणकारी नाम से अभिहित किया गया। इनके इन नामों की संज्ञा इनके ब्रह्म होने के भाव को स्पष्ट करते हैं। इतना ही नहीं, इन पंचदेवों के उपासकों को भी इनकी विशेष संज्ञा से जाना जाता है। जैसे श्री गणेश के उपासकों को गणाधिपत नाम से जाना जाता है, सूर्यदेव के उपासकों को सौरी कहते हैं, श्रीविष्णु के उपासकों को वैष्णव, देवी दुर्गा के उपासकों को शाक्त और शिव के उपासकों को शैव कहा जाता है। इन पंचलोकपालों के उपासकों के तिलक पहचान चिन्ह भी भिन्न भिन्न होते हैं। जैसे श्री गणेश के उपासक अंकुश चिन्ह का तिलक के रूप में प्रयोग करते हैं, सूर्यदेव के उपासक उदित बाल सूर्य के चिन्ह को तिलक के रूप में प्रयोग करते हैं, श्रीविष्णु के उपासक रामानंदी तिलक लगाते हैं, देवी दुर्गा के उपासक गोल तिलक एवं शिव के उपासक त्रिपुंड तिलक का प्रयोग करते हैं। इन पंचदेवों के रूप में प्रतिष्ठित इन पंचलोकपालों की पूजा उपासना से सृष्टि में स्थित इन पंच तत्वों को संतुलन में रखकर मानव जीवन को सुखी और समृद्ध बनाया जा सकता है। जय श्री राम।